Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 21 जुलाई 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 20 जुलाई 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि Currentpur पर मिलता है आपको सबसे पहले और सबसे सटीक Daily Current Affairs की वीडियो। क्वेश्चन है पहला कि राज्यसभा के सभापति ने 20 जुलाई 2023 को लैंगिक समानता स्थापित करने के लिए उपसभापतियों के पैनल में कितने प्रतिशत महिला सदस्यों को मनोनीत किया? आंसर है ऑप्शन डी 50%। एक ऐतिहासिक कदम उठाते हुए राज्यसभा के सभापति श्री जगदीप धनखड़ ने चार महिला सांसदों को उपसभापतियों के पैनल में मनोनीत किया है। उपसभापतियों के पैनल में मनोनीत महिला सदस्यों में Shrimati PT Usha, Shrimati S Phangnon Konyak, doctor Fauzia Khan, Shrimati Sulta Dev शामिल हैं। श्रीमती एस फांगनोन कोन्याक नागालैंड से राज्यसभा सदस्य के रूप में चुनी गई पहली महिला है। ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की सातवीं बैठक सितंबर 2023 में कहां आयोजित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी गांधीनगर गुजरात में। ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की सातवीं बैठक सितंबर 2023 में गांधीनगर गुजरात में आयोजित किया जाएगा। इसके लिए केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने ऑस्ट्रेलियाई समकक्ष ब्रैंडन ओ कॉर्नर को आमंत्रित किया है। यह बैठक दोनों देशों के बीच शिक्षा और कौशल विकास में सहयोग को बढ़ावा देने का अवसर प्रदान करेगी। पचपनवीं युवा संसद प्रतियोगिता 2022-23 पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया जाएगा? आंसर है option A school school of excellence Kalkaji Delhi को। संसदीय कार्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा शिक्षा निदेशालय, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार और नई दिल्ली नगर पालिका परिषद के अधीन विद्यालयों के लिए आयोजित पचपनवीं युवा संसद प्रतियोगिता 2022-23 में प्रथम पुरस्कार के लिए रनिंग पार्लियामेंट्री शील्ड और trophy school of excellence Kalkaji Delhi को प्रदान की जाएगी। महिला फीफा विश्व कप फुटबॉल 2023 निम्नलिखित में से किस देश की मेजबानी में प्रारंभ हुई?
आंसर है ऑप्शन डी, ए और बी दोनों की मेजबानी में, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की मेजबानी में। फीफा वुमेन वर्ल्ड कप 2023 ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की सह मेजबानी में 20 जुलाई 2023 को प्रारंभ हुई। टूर्नामेंट में 32 टीमें हिस्सा ले रही है, जिसका फाइनल मुकाबला 20 अगस्त को सिडनी के ओलंपिक स्टेडियम में खेला जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बैडमिंटन पुरुष खिलाड़ी सबसे तेज स्मैश लगाने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? आंसर है ऑप्शन बी, सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी ने। भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी ने बैडमिंटन इतिहास का सबसे तेज स्मैश लगाने का विश्व कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है। रैंकी रेड्डी ने 565 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार के स्मैश के साथ बैडमिंटन में किसी पुरुष खिलाड़ी द्वारा सबसे तेज हिट का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। यह विश्व रिकॉर्ड 14 अप्रैल 2023 को इंडोनेशिया ओपन में बनाया गया था और उस दिन के गति माप नतीजों के आधार पर इसकी पुष्टि 18 जुलाई 2023 को की गई। अक्षय ऊर्जा स्रोतों और ऊर्जा भंडारण के अनुसंधान के लिए अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन डी, प्रोफेसर थलप्पिल प्रदीप को। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास में रसायन विज्ञान विभाग के प्रोफेसर थलप्पिल प्रदीप को प्रतिष्ठित एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ऊर्जा और पर्यावरण अनुसंधान के क्षेत्र में वर्षों से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त इस पुरस्कार का उद्देश्य ऊर्जा स्रोतों के बेहतर उपयोग को बढ़ावा देना और शोधकर्ताओं की नई पीढ़ियों को उनके काम के लिए प्रोत्साहित करना है। इस पुरस्कार को एनर्जी फ्रंटियर पुरस्कार भी कहा जाता है। विश्व शतरंज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, 20 जुलाई को। विश्व शतरंज दिवस वर्ल्ड चेस डे हर साल 20 जुलाई को मनाया जाता है। 12 दिसंबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र ने विश्व शतरंज दिवस को मनाने की घोषणा की थी। 20 जुलाई के दिन 1924 में पेरिस में इंटरनेशनल चेस फेडरेशन FIDE यानी फाइड की स्थापना हुई थी। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो। दिया गया है कि रिपोर्ट के अनुसार जापान का पासपोर्ट विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है, जो कि गलत है क्योंकि रिपोर्ट के अनुसार सिंगापुर का पासपोर्ट विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है। बाकी के ऑप्शन सही हैं कि Henley passport report Henley and partners द्वारा जारी किया जाता है। तीन यूरोपीय देश जर्मनी, इटली और स्पेन, ये तीनों संयुक्त रूप से 190 वीजा मुक्त गंतव्यों के साथ दूसरे स्थान पर है। इस रिपोर्ट में भारत का जो स्थान है वो 80वां स्थान है।
हाल ही में लंदन की परामर्श संस्था हेनली एंड पार्टनर्स ने हेनली पासपोर्ट सूचकांक 2023 जारी किया है, जिसमें कि सिंगापुर को शीर्ष स्थान पर रखा गया है, जिसके पासपोर्ट धारक एक देशों की यात्रा बिना वीजा के कर सकते हैं। अफगानिस्तान रैंकिंग में रैंकिंग में सबसे निचले स्थान पर है। इसके पासपोर्ट धारक बिना वीजा के केवल 27 देशों की यात्रा कर सकते हैं। एशिया कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी, पाकिस्तान और श्रीलंका में। यह मैच पाकिस्तान और श्रीलंका में चार स्थानों पर आयोजित किए जाएंगे। सह मेजबान पाकिस्तान, भारत और नेपाल को ग्रुप ए में रखा गया है, जबकि ग्रुप बी में श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश है। टूर्नामेंट का शुरुआती मैच 30 अगस्त को मुल्तान में पाकिस्तान और नेपाल के बीच होगा। भारतीय मूल की किस सात वर्षीय छात्रा को ब्रिटिश प्रधानमंत्री के पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, मोक्षा राय को। भारतीय मूल की सात वर्षीय स्कूली छात्रा को ब्रिटिश प्रधानमंत्री के पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें दुनिया की सबसे छोटी संपोषणीय पैरोकार के रूप में यह खिताब मिला है। मोक्षा को जरूरतमंद बच्चों की मदद के वास्ते धनराशि जुटाने समेत कई संपोषणीय अभियानों में काम से पहचान मिली है। फीफा महिला विश्व कप 2023 के लिए किस भारतीय टीवी चैनल ने अधिकार हासिल किए हैं? आंसर है ऑप्शन सी, डीडी स्पोर्ट्स ने। डीडी स्पोर्ट्स ने 20 जुलाई 2023 से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में शुरू होने वाले फीफा महिला विश्व कप 2023 के लिए भारत में टेलीविजन प्रसारण अधिकार हासिल करके एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। हाल ही में किस भारतीय को फ्रांसीसी सरकार द्वारा प्रतिष्ठित सेवेलियर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, ए तथा बी दोनों को, यानी कि अरुणा साईराम और शशांक सुब्रमण्यम इन दोनों को। कर्नाटक गायिका अरुणा साईराम और बांसुरी वादक शशांक सुब्रमण्यम को फ्रांसीसी सरकार द्वारा प्रतिष्ठित सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार संगीत क्षेत्र और भारत फ्रांस संबंधों के विकास में उनके योगदान को मान्यता देने के लिए दिया गया है। संशोधित भारत ऊर्जा सुरक्षा परिदृश्य 2047 3.0 किसके द्वारा जारी किया गया? आंसर है ऑप्शन सी, नीति आयोग के द्वारा। भारत सरकार की विभिन्न हरित ऊर्जा नीतियों के एकीकृत प्रभाव का आकलन करने के लिए एक संशोधित भारत ऊर्जा सुरक्षा परिदृश्य दो हज़ार सैंतालीस थ्री पॉइंट जीरो नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। आईईएसएस में वैकल्पिक ऊर्जा संसाधनों से संबंधित कई नीतियों को शामिल किया गया है। देश में ऊर्जा की मांग और आपूर्ति का आकलन करने से संबंधित यह टूल दो हज़ार सैंतालीस तक उत्सर्जन, लागत, भूमि और पानी की आवश्यकताओं का विश्लेषण करने में सहायता प्रदान करेगा।
तो चलिए अब 20 जुलाई 2023 के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। भारत में चाड गणराज्य के नए राजदूत कौन है? तो श्रीमती डिल्ला लुसियन है। भारत के विविध क्षेत्रों और परंपराओं का प्रतिनिधित्व करने वाली तस्करी की गई 105 प्राचीन कलाकृतियों कलाकृतियां किस देश से वापस लाया गया है? तो अमेरिका से। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? तो सिंगापुर है। जापान जो कि पिछले पांच वर्षों से शीर्ष स्थान पर था, अब सूचकांक में तीसरे स्थान पर है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या है? तो अस्सीवां। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे कमजोर पासपोर्ट किस देश का है? तो अफगानिस्तान का। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी इंडेक्स ईपीआई 2022 के अनुसार बिहार का स्थान क्या है? तो बाईसवां स्थान है। विश्व के सबसे बड़े कार्यालय भवन हीरे के व्यापार केंद्र के रूप में भारत में कहाँ बनाया गया है? तो सूरत में। एशियाई विकास बैंक एडीबी ने चालू वित्त वर्ष 2023-24 के लिए सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी वृद्धि दर कितने फीसदी बरकरार रखा है? तो 6.4 फीसदी। कौन सा देश 20 जुलाई 2023 को पारंपरिक दवाओं पर आसियान देशों के सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो भारत। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए कितने विपक्षी दलों ने भारतीय राष्ट्रीय विकास समावेशी गठबंधन इंडिया का गठन किया है? तो 26 विपक्षी दलों ने। भारत म्यांमार थाईलैंड आईएमटी त्रिपक्षीय राजमार्ग जो एक कनेक्टिविटी परियोजना है, इसकी लंबाई कितनी है? तो 1360 किलोमीटर। किसे इन्वेस्ट इंडिया की प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो सुश्री निवृत्ति राय को। तो ये थे आज के Current Affairs. I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।